हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है जो साउंड नहीं लेसन चला हुआ है, उसके आज हम मल्टीपल चॉइस करेंगे एंड बुक का बेस रहेगा। और ये क्वेश्चन इतने इम्पोर्टेंट हैं कि कितने भी हमारे चाहे गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम हो, CTET, H TET, Haryana teacher eligibility test हो, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का पेपर हो, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का पेपर हो, SSC staff selection, combined graduate level, railway recruitment board, banks <clears throat> board के एग्ज़ाम होते हैं, भिवानी बोर्ड के, और सीबीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं, एनएमएमएस का एग्ज़ाम होता है, एनटीएससी का एग्ज़ाम होता है, सभी में क्वेश्चन इसी तरह के पूछे जाते हैं। तो आपके लिए वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्वेश्चन बड़े ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक <clears throat> मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। और आप देख रहे हैं आपका अपना channel physics dot edu dot Rajendra. Channel को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। देखिए आप के लिए आंसर में क्या रहेगा, आपको चार आंसर होंगे ऑप्शन में और आपको एक आंसर चूज करना है। आप क्वेश्चन को रीड करेंगे और उसका आंसर साथ ही लिख देंगे, फिर हम उसका आंसर आपके सामने रखेंगे और आपने मैच करना है। इस तरह से आप सारे क्वेश्चन हल करते जाएंगे और बाद में आपने अपना स्कोर चेक करना है, फिर अपने दोस्तों के साथ या टीचर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, ध्वनि संचारित कैसे होती है, मतलब ध्वनि किस तरह से पैदा होती है। नंबर एक, माध्यम के कंपित कणों के विस्थापन के कारण, घर्षण के कारण, और सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। हमेशा याद रखिएगा जो ध्वनि है वो पैदा सिर्फ कंपन से होती है, तो जो माध्यम के कणों के विस्थापन के कारण होती है। विस्थापन का मतलब वो एक दूसरे से दूर जाते हैं। माध्यम के ध्वनि के लिए देखिए माध्यम भी बहुत ज़रूरी है, जब तक माध्यम नहीं होगा तो ध्वनि संचरित नहीं हो सकती, संचारित नहीं हो सकती। सबसे पहले माध्यम की ज़रूरत है, फिर माध्यम होने के बाद उसमें कंपन का होना ज़रूरी है, कंपन होने के बाद फिर उसमें संपीड़न और विलन होगा, यानी कि विस्थापन होगा, तो ध्वनि संचारित होती है। तो ऑप्शन हमारे पास रहेगा इसका ए, माध्यम के कंपित कणों के कारण ध्वनि संचारित होती है। Question number two, fill in the blanks रहेगा हमारे पास ये। तो हमारे पास चार ऑप्शन है, ए में तरंग, बी में विद्युत और सी में अपवर्तन और डी में ए और बी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर दो में ऑप्शन में क्या है, एक विक्षोभ है जो किसी माध्यम से होकर गति करता है और माध्यम के कण निकटवर्ती कणों में गति उत्पन्न करते हैं। सेम जैसे हमारा पहला क्वेश्चन है उसी को एक अच्छे तरीके से लिखा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर आएगा हमारे पास तरंग। तरंग एक विक्षोभ है जो किसी माध्यम से होकर गति करता है और माध्यम के कण निकटवर्ती कणों में गति उत्पन्न करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, ध्वनि के संचरण के लिए सबसे अधिक सामान्य माध्यम क्या है? तो ऑप्शन में ए हवा, बी मिट्टी, सी पानी और डी निर्वात। तो तीन का जो हमारे पास आंसर रहेगा, आप पहले आप अपना आंसर लीजिए फिर चेक करना है आपको। तीसरे का हमारे पास रहेगा ए, सामान्य माध्यम हमारे लिए हवा ही है, क्योंकि देखिए हम वायुमंडल में ही रहते हैं, तो जैसे हम बोलते हैं तो हवा कॉमन मीडियम है हमारे लिए बात करने का, सबसे सामान्य मीडियम। क्वेश्चन नंबर चार, जब कोई कंपमान वस्तु आगे की ओर कंपन करती है तो एक उच्च दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है और उसको हम क्या कहते हैं? देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब कंपमान वस्तु आगे की ओर इस तरह से, देखिए इस तरह से बनता है हमारे पास, उसमें जो है कण बिल्कुल पास पास होते हैं और दूसरा बनता है हमारे पास इस तरह से दूर दूर, तो दो तरह के बनते हैं हमारे पास। तो एक को हम संपीड़न बोलते हैं और एक को बोलते हैं विरलन। तो ये हमारा देखिए उच्च दाब का क्षेत्र बन गया और ये निम्न दाब का क्षेत्र है। तो जो उच्च दाब का क्षेत्र होता है उसको हम बोलते हैं संपीड़न बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संपीड़न बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, जब कोई कंपमान वस्तु आगे की ओर कंपन करती है तो एक निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, उस क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का हमारे पास आंसर है ए, विरलन बोलते हैं। संपीड़न और विरलन जो है उसमें दो तरह के पॉइंट आते हैं। तो आंसर क्या रहेगा? विरलन, ए। आंसर हमारे पास क्या रहेगा? ए, विरलन। सिक्स क्वेश्चन, किसी माध्यम में कणों का अधिक घनत्व क्या दर्शाता है? क्वेश्चन नंबर सिक्स में ऑप्शन है कम, अधिक, शून्य, ए और बी दोनों। तो आंसर रहेगा बी, किसी माध्यम में कणों का अधिक घनत्व अधिक दाब को दर्शाता है। हमेशा कणों का अधिक घनत्व हमेशा अधिक दाब को दर्शाता है। आगे क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहते हैं? किसी माध्यम में ध्वनि किस रूप में संचारित होती है? देखिए अभी हमने क्वेश्चन किया था तो उसमें भी देखा था हमने ध्वनि किस तरह से संचारित होती है। तो आंसर में ऑप्शन में संपीड़न, विरलन, विद्युत और डी का ए और बी दोनों, इनके संपीड़न और विरलन। देखिए अभी हमने बात की थी, एक तो उच्च दाब का क्षेत्र बनता है और एक बनता है निम्न दाब का क्षेत्र, तो इसको बोलते हैं हम संपीड़न और विरलन। तो, तो ये आ गया हमारे पास आंसर, इसमें रहेंगे हमारे पास ए और बी दोनों। संपीड़न और विरलन से ध्वनि संचारित होती है।
ध्वनि संचरण किस माध्यम में नहीं होता? देखिए ध्वनि संचरण के लिए वायु, जल या ठोस पदार्थ, यानी कि ठोस, द्रव, गैस तीनों में से किसी एक का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर निर्वात है, वायुमंडल नहीं है, हवा नहीं है, कहने का मतलब तो ध्वनि संचारित नहीं हो सकती। तो इसमें हमारे पास ऑप्शन क्या रहेगा? डी। ध्वनि संचरण किस माध्यम में नहीं होता? निर्वात में नहीं होता। ये बन गया हमारा एट्थ का क्वेश्चन नंबर नाइन। ध्वनि तरंगे कैसी तरंगे हैं? तो अनुदैर्ध्य तरंगे, अनुप्रस्थ तरंगे, आंशिक रूप से अनुदैर्ध्य, ए और बी दोनों। देखिए जो ध्वनि तरंगे हैं वो हमेशा अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। कौन सी तरंगे होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दस, निम्नलिखित में कौन सा ध्वनि तरंग का अभिलक्षण नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर टेंथ में आवृत्ति, आयाम, दिशा और वेग। देखिए ध्वनि तरंग का विलक्षण आवृत्ति भी है, आयाम भी है, वेग भी है, लेकिन दिशा नहीं है। क्या नहीं है? दिशा। तो ऑप्शन क्या रहेगा? सी। इलेवन, तरंग दैर्ध्य का मात्रक क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इलेवंथ क्वेश्चन। तो तरंग दैर्ध्य का मात्रक क्या है? ऑप्शन में सेंटीमीटर, मीटर, न्यूटन, किलो मीटर। तो ग्यारहवें का हमारे पास आंसर रहेगा बी। आंसर क्या रहेगा? बी। ग्यारहवें का बी आंसर रहेगा मीटर। तरंग दैर्ध्य का मात्रक मीटर होता है। तरंग दैर्ध्य कहते किसे हैं? क्या होती है तरंग दैर्ध्य? तरंग दैर्ध्य किसे कहते हैं? दो क्रमागत संपीड़नों के बीच की दूरी, दो क्रमागत विरलनों के बीच की दूरी, संपीड़न और विरलन के बीच की दूरी, ई और बी दोनों। तो बारहवें का जो हमारे पास आंसर रहेगा डी, यानी कि ए और बी दोनों। दो क्रमागत संपीड़न हो चाहे दो क्रमागत विरलन हो, उनके बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य बोलते हैं और तरंग दैर्ध्य को हम लैम्डा से लिखते हैं, ये याद रखिएगा। क्लियर है पॉइंट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, घनत्व के अधिकतम मान से न्यूनतम मान तक में और पुनः अधिकतम मान तक आने पर क्या होगा? एक दोलन होगा, दो दोलन, तीन दोलन, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारे पास रहेगा एक दोलन। घनत्व के अधिकतम मान से न्यूनतम मान तक में और पुनः अधिकतम मान तक आने पर एक दोलन पूर्ण होता है। देखिए जैसे हम ये पेंडुलम लटकाते हैं ना, तो पहले ये इधर जाता है जैसे झूला होता है, फिर ये इधर जाता है, तो जब एक दोलन पूरा होगा तो वो कंप्लीट होता है अधिकतम मान से। ये अधिकतम मान आ गया हमारे पास, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ चला गया, फिर यहाँ से क्या आ गया, न्यूनतम आ गया, और पुनः अधिकतम तक जाएगा तो वापिस आने पर ये क्या होता है हमारे पास, टोटल एक दोलन हो जाता है हमारे पास।
एकांक समय में दोनों दोलनों की कुल संख्या ध्वनि की तरंग क्या कहलाती है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का तरंग दैर्ध्य, आवृत्ति, आयाम, वेग। तो इसका हमारे पास जो आंसर रहेगा वो रहेगा फोर्टीन का बी, आवृत्ति। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, दो क्रमागत संपीड़नों या दो क्रमागत विरूलनों को किसी निश्चित बिंदु से गुजरने में लगे समय को तरंग का क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का रहेगा आंसर, पहले पे दिया हुआ है। तरंग दैर्ध्य काल, बी आवर्तकाल, सी आयाम और डी एक और बी, यानी कि ए और बी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो आंसर रहेगा वो रहेगा हमारे पास बी। उसको हम क्या बोलते हैं? आवर्तकाल बोलते हैं। आंसर क्या रहेगा? बी, आवर्तकाल बोलते हैं। दो क्रमागत संपीड़नों या दो क्रमागत विरूलनों को किसी निश्चित बिंदु से गुजरने में लगे समय को तरंग का क्या कहते हैं? हम उसको बोलते हैं आवर्त काल बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस कारण से एक ही समय पर हम एक से ज़्यादा ध्वनि ग्रहण करते हैं? आवृत्ति, तारतम्य, वेग, तरंग दैर्ध्य। क्वेश्चन नंबर सोलह का जो हमारे पास रहेगा वो रहेगा बी। क्या रहेगा? बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का किसी का किस कारण से एक ही समय पर हम एक से ज़्यादा ध्वनि ग्रहण कर सकते हैं? तो ये तारतम्य होता है जो ध्वनि में डिफरेंस भी कर देता है। सेवनटीन, स्रोत का कंपन शीघ्रता से होने पर आवृत्ति उतनी अधिक होती है तो उसका तारतम्य कितना होगा? तो तारतम्य भी हमारा क्या रहेगा? अधिक रहेगा। तो आंसर क्या है हमारे पास इसमें? ए, अधिक रहेगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, विभिन्न तारतम्य की ध्वनियां कैसे उत्पन्न होती हैं? विभिन्न तारतम्य की ध्वनियां कैसे उत्पन्न होती हैं? विभिन्न आकार की वस्तुएं, विभिन्न आकृति की वस्तुएं, विभिन्न आवृत्तियां, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का हमारे पास रहेगा डी। आंसर क्या रहेगा हमारे पास? डी रहेगा। आंसर क्या रहेगा? डी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस माध्यम में मूल स्थिति के दोनों ओर अधिकतम विक्षोभ का तरंग, उसको हम क्या बोलते हैं? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो आंसर रहेगा वो रहेगा सी, आयाम बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? आयाम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मृदु ध्वनि का आयाम कैसा होता है? मतलब सुरीली ध्वनि का आयाम कैसा होता है? कम, अधिक, ए और बी दोनों, कभी कम कभी अधिक। यहाँ पे काम की बजाय क्या है? कम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो आंसर रहेगा वो रहेगा ए, मृदु ध्वनि का आयाम हमेशा कम होता है। जितनी मधुर ध्वनि होगी उसका आयाम भी उतना ही कम होगा। स्वर कैसी ध्वनि है?
अनेक आवृत्तियों के मिश्रण से उत्पन्न ध्वनि, दो आवृत्तियों के मिश्रण से उत्पन्न ध्वनि, एक आवृत्ति वाली ध्वनि सुनने में सुखद न हो, स्वर। 21, 21 का आंसर रहेगा हमारे पास ए, अनेक आवृत्तियों के मिश्रण से उत्पन्न ध्वनि वो स्वर कहलाती है, उसको हम क्या बोलते हैं? स्वर बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, तरंग के किसी बिंदु जैसे एक संपीड़न या एक विरलन द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी क्या कहलाती है? क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर रहेगा बी, तो वो कहलाता है तरंग का वेग। क्वेश्चन नंबर 23, किसी एकांक क्षेत्रफल से एक सेकंड में गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा को ध्वनि की खालिस्तान या डैश कहते हैं, प्रबलता, तीव्रता, वेग, ए और बी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर 23 का हमारे पास आंसर रहेगा बी, तो उसको क्या बोलते हैं? ध्वनि की तीव्रता बोलते हैं। किसी एकांक क्षेत्रफल से एक सेकंड में गुजरने वाली ध्वनि ऊर्जा को ध्वनि की तीव्रता कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, परावर्तन के बाद एक ध्वनि जो बार बार सुनाई देती है उसे क्या कहते हैं? परावर्तन के बाद एक ध्वनि जो बार बार सुनाई देती है उसे क्या कहते हैं? तो प्रतिध्वनि बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? प्रतिध्वनि, इको साउंड भी बोलते हैं जिसको, जैसे कुएं में आवाज़ लगाते हैं ना तो बार बार हमें वो सुनाई दे देती है। Question number twenty five, question number twenty five, स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए मूल ध्वनि तथा परावर्ती ध्वनि के बीच कम से कम कितना समय अंतराल होना चाहिए? पाँच सेकंड, जीरो पॉइंट पाँच सेकंड, जीरो पॉइंट एक सेकंड और वन सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का रहेगा सी, कम से कम जीरो पॉइंट एक सेकंड का डिफरेंस होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, बार बार परावर्तन जिसके कारण ध्वनि निर्बद्ध होता है क्या कहलाता है? तो प्रतिध्वनि, पराध्वनि, अनुरण, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का हमारे पास आंसर रहेगा अनुरण होता है ये, अनुकरण की बजाय क्या आता है? अनुरण, अनुरण होता है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ध्वनि के बहुल परावर्तन का उपयोग कहाँ होता है? मेगाफोन, स्टेथोस्कोप, कंसर्ट हॉल, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आंसर रहेगा हमारे पास डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, सामान्य मनुष्य के कानों के लिए सर्वे परास कितना है? दस से बीस हजार हर्ट्ज, बीस से बीस हजार, तो दो से दो बीस हजार और दो सौ से बीस हजार हर्ट्ज। तो हमारे लिए सामान्य मनुष्य के लिए इनके जो कान जिसको अच्छे तरीके से सुन सकते हैं वो रहेगा ट्वेंटी एट का आंसर हमारे पास बी।
बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज, बीस किलो भी बोल देते हैं, कई बार ट्वेंटी के भी लिखा होता है कई बार, तो वो हो जाता है हमारे पास बीस हर्ट्ज। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, बीस हर्ट्ज से कम आवृत्तियों की ध्वनियों को क्या कहते हैं? बीस से कम, देखिए बीस और बीस हज़ार से बीच में श्रव्य बोलते हैं इसको, जो हमें सुनाई देती है। बीस से कम वाली ध्वनि को क्या बोलेंगे? अपश्रव्य, पराश्रव्य और रेडियो तरंगे, तो उसको बोलते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का ए, अपश्रव्य ध्वनि। क्वेश्चन नंबर थर्टी, पराश्रव्य ध्वनि या पराध्वनि का परास क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी, बीस किलो हर्ट्ज, बीस किलो हर्ट्ज से ज़्यादा, बीस किलो हर्ट्ज से कम, पाँच किलो हर्ट्ज। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का हमारे पास क्या आएगा आंसर? बी, बीस किलो हर्ट्ज से ज़्यादा पराश्रव्य ध्वनि या पराध्वनि कहलाती है। थर्टी वन, निम्न में कौन अपश्रव्य ध्वनि परिसर की ध्वनियां उत्पन्न नहीं करता? ऐसा कौन सा जीव है जो अपश्रव्य ध्वनि परिसर यानी कि जो ध्वनियां होती हैं उत्पन्न नहीं करता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर हमारे पास रहेगा डी, चमगादड़। एक ऐसा जीव है जो अपश्रव्य ध्वनि परिसर की ध्वनि उत्पन्न नहीं करता। थर्टी टू, पराध्वनि को कौन उत्पन्न नहीं करता? डॉल्फिन, चमगादड़, व्हेल, हाथी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर है हमारे पास डी, हाथी जो है पराध्वनि को उत्पन्न नहीं करता, जबकि डॉल्फिन, चमगादड़ और व्हेल ये तीनों करते हैं। तो आंसर क्या रहेगा? हाथी। पराध्वनि के अनुप्रयोग में कौन से हैं? धातु के ब्लॉकों में दरार और दोष का पता लगाना, इकोकार्डियोग्राफी में, अल्ट्रासोनोग्राफी गुर्दे की पथरी को तोड़ने में, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर जो तैंतीस है उसका आंसर रहेगा हमारे पास डी, उपरोक्त सभी। धातु के ब्लॉकों में दरार और दोष का पता लगाया जाता है, इकोकार्डियोग्राफी की जाती है और अल्ट्रासोनोग्राफी और गुर्दे की पथरी को तोड़ने में भी पराध्वनि का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सोनार का विस्तृत रूप क्या है? तो ध्यान से देखिएगा, चार ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है हमारे पास ये है question number A, sound navigation and ranging. याद कर लीजिए सोनार की full form sound navigation and ranging. Question number thirty five, चमगादड़ गहन अंधकार में अपने भोजन को खोजने के लिए उड़ते समय कौन सी तरंगें पैदा करता है? पराध्वनि, अपश्रव्य, रेडियो तरंगे, एक्स किरण। तो हमारे पास इसका आंसर रहेगा ए, वो पैदा करता है पराध्वनि करता है चमगादड़। मनुष्य का बाहरी कान क्या कहलाता है?
कर्णपट, स्वर्ण तंत्रिका या श्रवण तंत्रिका, कर्ण पल्लव और वल्यक। तो थर्टी सिक्स का आंसर रहेगा हमारे पास सी, कर्ण पल्लव। कान का कौन सा भाग परिवेश से ध्वनि को एकत्रित करता है? तो वो है हमारे पास चार ऑप्शन में कर्ण पल्लव, कर्णपट, कर्णावृत, वलयक। सैंतीस का आंसर रहेगा हमारे पास ए, कर्ण पल्लव। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, मध्य कर्ण में कौन सी, कौन कौन सी हड्डियां होती हैं? मुग्दरक, निहाई, वल्यक, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का आंसर है हमारे पास डी, ये सभी होती हैं। चंद्रमा पर ध्वनि होती है गड़गड़ाहट की तरह, अक्षव्य की तरह, पृथ्वी की तुलना में जोर से, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का रहेगा बी, अक्षव्य। ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वस्तुओं को साफ करने के लिए कौन सी तरंगों का उपयोग किया जाता है? कल पुर्जों से धूल मिट्टी निकालने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर रहेगा हमारे पास ए, पराध्वनि का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, एक्स और वाई क्या है? संपीड़न विरलन, विरलन संपीड़न, एक्स और वाई दोनों संपीड़न, एक्स वाई दोनों विरलन। तो फोर्टी वन का हमारे पास आंसर रहेगा संपीड़न और विरलन। विरलन भाग कौन सा है? ए श्रृंग भाग संपीड़न, गर्त भाग विरलन, श्रृंग भाग विरलन, गर्त भाग संपीड़न। क्या और क्या दोनों इनमें से कोई नहीं। तो फोर्टी टू का आंसर रहेगा हमारे पास ए, श्रृंग भाग संपीड़न और गर्त भाग विरलन। श्रृंग एक ऊपर वाला भाग होता है और एक होता है नीचे वाला, तो ऊपर वाला संपीड़न, नीचे वाला विरलन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, हम एक पुरुष की आवाज़ और एक महिला की आवाज़ के बीच के अंतर कर सकते हैं, उन्हें बिना देखे पहचान सकते हैं कि ये आवाज़ स्त्री की है या पुरुष की है। यह ध्वनि की एक विशेषता के कारण होता है जो ध्वनियों के सिकुड़न को मापता है। क्या आप उस मात्रा की सही इकाई चुन सकते हैं जिस पर ध्वनि की विशेषता निर्भर करती है? Hertz, metre per second, metre unitless, मतलब कोई यूनिट नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का आंसर है हमारे पास ए, हर्ट्ज, हर्ट्ज इसका आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, तापमान बढ़ने पर हवा में गति बढ़ती है, बढ़ता है, घटता है, बदलता नहीं तो बढ़ती है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, चमगादड़ रात के अंधेरे में उड़ते समय विशेष ध्वनियों को उत्सर्जित करके दूसरी वस्तुओं से टकराकर बिना उड़े उड़ सकते हैं। ध्वनि की किस विशेषता का उपयोग चमगादड़ों द्वारा नेविगेट करने के लिए किया जाता है? तो फोर्टी फाइव का आंसर रहेगा हमारे पास ए, अल्ट्रासाउंड। आंसर क्या रहेगा? अल्ट्रासाउंड। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, अपने डॉक्टर को स्टेथोस्कोप नामक एक चिकित्सक उपकरण का उपयोग करते देखा होगा, जो प्राय वो छाती पर या पेट पर या हार्ट पर या कमर पर लगा देता है और वो धड़कन की जांच करता है धमनियों की। यह स्टेथोस्कोप जो है किस सिद्धांत पर काम करता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का हमारे पास आंसर रहेगा एकाधिक प्रतिबिंब पर ये काम करता है, एकाधिक प्रतिबिंब पर काम करता है। कौन सी तरंगे शून्य में संचरण नहीं कर सकती, यानी कि निर्वात में? प्रकाश, ध्वनि, उक्त दोनों, गामा तरंगे। तो 47 का हमारे पास रहेगा बी, ध्वनि तरंगे शून्य में नहीं चल सकती, मतलब उनके लिए माध्यम जरूरी है होना। यदि किसी पुल पर सैनिक कदम से कदम मिलाकर मार्च करें तो पुल के गिर जाने का खतरा रहता है, इसका कारण क्या है? तो 48 में आंसर आएगा ए, अनुनाद के कारण पुल गिर सकता है। क्वेश्चन नंबर 49, मनुष्य के लिए शोर की सहन सीमा कितनी है? तो मनुष्य जो शोर सह सकता है वो मैक्सिमम हमारे पास होगा डी, 80 डेसिबल तक ही वो सहन कर सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर 50, रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती हैं? तो 50 का हमारे पास आंसर रहेगा सी, आयन मंडल से परावर्तित होती है। ये था बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, क्वेश्चन नंबर 15। तो ये थे हमारे आज के 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। आंसर आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के लिए हम जल्दी हाजिर होंगे, तब तक हम आपसे लेते हैं इजाज़त। जय हिंद।